फिर एक बार मोदी सरकार, अब की बार 400 पार। ये नारा धीरे धीरे हमारे सुनने में फिर से आ रहा है, क्योंकि लोकसभा चुनाव अब नजदीक आ रहे हैं। हालांकि अभी के हालात को देखते हुए ये तो तय लग रहा है कि Modi 3.0 होने जा रहा है, यानी कि 2024 में फिर से मोदी की सरकार बनने जा रही है। लेकिन 400 पार आखिर कैसे होगा? कैसे मोदी फिर एक बार भव्य चुनावी जीत हासिल करेंगे? ये सारे सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे। साथ ही ये भी चर्चा करेंगे कि मोदी सरकार का दूसरा कार्यकाल यानी कि Modi 2.0 कैसा रहा, क्या वादे हुए थे और उनमें से कितने वादे पूरे हुए। इन सभी बातों का विश्लेषण आज के इस वीडियो में हम करेंगे, तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए समय न गवाते हुए शुरू करते हैं आज का topic, how Modi 3.0 possible and report card of Modi 2.0। नमस्कार, मैं हूं निशित और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel knowwithnishith. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा के नेतृत्व वाला एनडीए गठबंधन 2024 के चुनावों में फिर से एक बार अपना परचम लहराएगा, ऐसे संकेत मिल रहे हैं। हालांकि भाजपा पहले ही तीन राज्यों में जीत हासिल कर चुकी है और 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले कांग्रेस के नेतृत्व वाले गठबंधन इंडिया की तुलना में बढ़त बनाए हुए है। आइए इन सभी पहलुओं के बारे में डिटेल से चर्चा करते हैं कि आखिर मोदी जी फिर से एक बार कैसे पीएम बनेंगे, ऐसा माहौल क्यों बन रहा है। अगर देखा जाए तो मोदी की राजनीति चार पहलुओं में चलती है। उनका पहला पहलू है हिंदुत्व की राजनीति, दूसरा है उनका लाभार्थी वर्ग, तीसरा है उनका संगठन और चौथा है उनकी लोकप्रियता। इन सभी पहलुओं को एक एक कर हम समझेंगे। सबसे पहले हम मैनिफेस्टो पर बात कर लेते हैं, जिसको भाजपा संकल्प पत्र कहती है। 2019 के इलेक्शन में भाजपा ने जो वादे किए थे उसकी क्या स्थिति है और कितना फायदा पहुंचा रहे हैं इनके वादे। भाजपा सरकार ने दावा किया है कि उन्होंने अपने दूसरे कार्यकाल के 6 महीने के भीतर घोषणा पत्र के 90% वादे पूरे किए थे। बीजेपी के पिछले घोषणा पत्र में 13 मुख्य वादे थे, जिनमें से अधिकांश 2014 के घोषणा पत्र को आगे ही बढ़ा रहे थे। हम 2019 के घोषणा पत्र में किए गए नए वादों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, तो आइए इन वादों को एक एक कर समझते हैं। नंबर 1, सुरक्षा में Modi 2.0 की उपलब्धि। भाजपा को जो सबसे बड़ा वादा था वो था सिक्योरिटी का। सुरक्षा के संदर्भ में भाजपा ने आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, नेशनल सिक्योरिटी, सैनिकों के कल्याण, नागरिकता संशोधन विधेयक, सीमा सुरक्षा को मजबूत करने और अनुच्छेद 370 को निरस्त करने का वादा किया था, जिनमें से अधिकांश पूरे हो गए हैं। भाजपा शासन के दौरान जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमलों और पत्थरबाजी घटना की संख्या में भारी गिरावट देखी गई।
इस कार्यकाल में जो सबसे बड़ा काम अगर भाजपा ने किया और मोदी जी ने किया है तो वो है जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटाना। आपको बता दें कि भाजपा के जो आइडल है उनमें से एक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जो कि धारा 370 का पहले से विरोध करते आए हैं। उनका एक नारा भी बहुत प्रसिद्ध हुआ था कि एक तीर एक निशान एक संविधान। यह नारा बहुत लंबे समय तक भाजपा और जनसंघ के कार्यकर्ताओं को प्रेरणा देता रहा। साथ ही भाजपा ने पूरे विश्वास के साथ दावा किया था कि वे अनुच्छेद 370 को हटाकर रहेंगे। साथ ही भाजपा ने यह भी कहा था कि यह धारा भारत के संविधान में निहित है और इन सभी कानूनों का लाभ जो देश के नागरिकों को मिल रहा था अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के लिए भी उपलब्ध होगा। जब सरकार ने बिना किसी हिचकिचाहट के जम्मू कश्मीर की विशेष स्थिति में महत्वपूर्ण बदलाव करने का फैसला किया तो इससे लोगों में भी एक महत्वपूर्ण बदलाव आया। इसने भारत के आम नागरिकों को आश्वासन दिया कि अनुच्छेद 370 को निरस्त करना भारत को शांति और समृद्धि का स्थान बनाना है। इसने इस बात में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि कैसे लोगों ने मोदी और उनकी सरकार के प्रति अपना दृष्टिकोण बदला है। साथ ही सुरक्षा के मामले को देखें तो द हिंदू में छपी रिपोर्ट के अनुसार भाजपा ने 100 किलोमीटर स्मार्ट फेंसिंग लगाने का भी वादा किया था, लेकिन यह केवल कुछ स्थानों पर शुरू हुआ और 2024 तक 14 और एकीकृत चेक पोस्ट होंगे, लेकिन भूमि अधिग्रहण में फंसने के कारण इसमें देरी हो रही है। नंबर दो, इंफ्रास्ट्रक्चर में देश का विकास। अब दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं और वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। सीएनबीसी टीवी 18 की रिपोर्ट के अनुसार पीएम मोदी और भाजपा सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में रिकॉर्ड समय पर बड़ी उपलब्धि हासिल की है, क्योंकि उन्होंने 2014 से 2022 तक 50% अधिक राजमार्ग बनाए हैं। भाजपा ने 90% भारतीय रेलवे ट्रैकों का विद्युतीकरण करके भारतीय रेलवे को बढ़ावा दिया। डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर का 95% ईडीएफसी में चालू था और लगभग 70% डब्ल्यूडीएफसी तैयार है। बीजेपी ने 175 गीगावाट नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता हासिल करने का वादा किया था, लेकिन 175 में से 119 गीगावाट हासिल किया गया। बीजेपी ने 99% परिवारों को बैंकिंग तक पहुंच प्रदान की। नौ वर्षों में ग्रामीण क्षेत्रों में 3.04 करोड़ से अधिक पक्के घर बनाए गए। 2020-21 तक 85% परिवार पक्के घरों में रहते थे, लेकिन शहरी क्षेत्रों की तुलना में उनमें कोई खास बदलाव नहीं आया। नंबर थ्री, हेल्थ सेक्टर में विकास।
कोविड ने भारत की स्वास्थ्य क्षेत्र में एक बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचाया था, लेकिन भाजपा सरकार ने हेल्थ के इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत ही अच्छा काम किया और लोगों की हेल्थ व्यवस्था को सुनिश्चित किया। भाजपा ने 2023 तक आयुष्मान भारत के तहत 1.5 लाख स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र बनाए। उन्होंने 75 नए medical college, post graduate medical college विभिन्न जिलों में स्थापित करने का भी वादा किया था। साथ ही इन वादों में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन को डिजिटल बनाने की भाजपा की योजना भी शामिल है। अद्वितीय स्वास्थ्य पहचान और इलेक्ट्रॉनिक स्वास्थ्य रिकॉर्ड पर ध्यान केंद्रित किया गया है, लेकिन शहरी और ग्रामीण स्वास्थ्य सेवाओं के बीच अंतर एक चिंता का विषय बना हुआ है। और एक और चिंता का विषय यह है कि 2022 में भारत 127 देशों में से 107वें स्थान पर है, जो एक ऊपर की ओर रुझान का संकेत देता है। भाजपा सरकार को अभी भी टीकाकरण और पोषण में प्रगति करने की जरूरत है। Number four, good governance. Bhajpa ने सुशासन में सकारात्मक परिणाम दिखाए हैं। 99% से अधिक गांवों में 5 किलोमीटर के भीतर एक बैंक शाखा, बैंकिंग आउटलेट या बैंकिंग मित्र उपलब्ध है। भाजपा ने अदालतों के डिजिटलीकरण, आधुनिकीकरण की भी योजना बनाई है, जो दूसरे चरण से गुजर रहा है। परियोजना का दूसरा चरण 2015 से 2023 तक 18,735 जिला और अधीनस्थ अदालतों को कंप्यूटरीकृत करने के साथ लागू किया गया था। 2022 में यूपीआई लेन देन वित्त वर्ष 2012 के लिए भारत की जीडीपी का लगभग 86% था, लेकिन इसे अभी भी भ्रष्टाचार मुक्त भारत, पुलिस सुधार और पूर्वोत्तर राज्यों में विकास हासिल करने की जरूरत है, क्योंकि 2023 में मणिपुर में अराजकता फैल गई थी। नंबर पांच, एग्रीकल्चर। कृषि संबंधी वादे भाजपा के लिए सबसे कठिन वादे साबित हुए, क्योंकि भाजपा ने सात में से केवल तीन वादे ही लागू किए गए हैं, लेकिन वे इस क्षेत्र में बदलाव कर रहे हैं, जैसे सिंचाई परियोजनाओं को 47% पूरा करना, भूमि रिकॉर्ड का 94% डिजिटलीकरण और प्रधानमंत्री किसान का कार्यान्वयन मानधन योजना जो छोटे और सीमांत किसानों को पेंशन देती है। भाजपा को कृषि क्षेत्र में अभी तक कुछ हासिल नहीं हुआ है, लेकिन इसे विकसित करने का उसका विजन है। Number six, women and inclusive development. समान अधिकारों की राह पर भाजपा सरकार ने कार्यबल में महिलाओं की भागीदारी को प्रोत्साहित किया है। हमने 2017-18 में महिला भागीदारी में 23% से 2022-23 में 37% की वृद्धि देखी है। सभी असंगठित मजदूरों के लिए व्यापक सामाजिक सुरक्षा कवरेज हासिल किया गया है। मुस्लिम महिलाओं को न्याय सुनिश्चित करने के लिए तीन तलाक के खिलाफ कानून बनाया गया था। भाजपा ने लोकसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण विधेयक भी पारित किया, जो विपक्ष के कोई भी प्रतिरोध के साथ पारित हो गया है।
जो लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में महिलाओं के लिए एक सीटों में से एक तिहाई सीटें आरक्षित करना है, जिसमें एससी और एसटी के लिए आरक्षित सीटें भी शामिल है। छह जनजातीय स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालयों, पाँच राज्य और 1030 केंद्र सरकार की इमारतों को विकलांग व्यक्तियों के लिए बाधा मुक्त बनाने का काम पूरा करना सुनिश्चित करें। सभी छोटे दुकानदारों को कवर करने के लिए प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का विस्तार करना था। नंबर सात, विदेश नीति। हाल के कुछ वर्षों में पीएम मोदी ने नई तरीके से विदेश नीति अपनाई है और देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने के लिए कई देशों का दौरा किया है। जुलाई 2015 में प्रधानमंत्री फोर्टालेजा यानी कि ब्राजील में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में शामिल हुए, जहां उन्होंने भविष्य के प्रयासों के बारे में सलाह देने के लिए ब्रिक्स नेताओं से मुलाकात की। एक प्रमुख घटनाक्रम में ब्रिक्स बैंक को गठन किया गया और भारत को बैंक का पहला अध्यक्ष बनाया गया। सितंबर 2014 में प्रधानमंत्री ने संयुक्त राष्ट्र की महासभा को संबोधित किया था, जिसके दौरान उन्होंने इस बात पर प्रकाश डाला था कि भारत दुनिया में कैसे योगदान दे सकता है और विश्व शांति के महत्व पर जोर दिया। दिसंबर 2014 में जब 177 राष्ट्र एक साथ आए और एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित किया गया। यह सुनिश्चित रूप से योग को दुनिया भर में बहुत लोकप्रिय बना देगा। इससे भारत को दुनिया के साथ वर्षों पुरानी परंपराओं और संस्कृति का आदान प्रदान करने का भी मौका मिला। वर्ष 2014 के दौरान भारत ने वैश्विक के प्रमुख नेताओं का भी स्वागत किया। जनवरी 2014 में अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि के रूप में भारत आए थे। पीएम मोदी और राष्ट्रपति ओबामा ने संयुक्त रूप से भारतीय और अमेरिकी व्यापारिक नेताओं को संबोधित किया और व्यापक बातचीत भी की। सितंबर 2014 में पीएम टोनी एबॉट ने भारत का दौरा किया और उसी महीने राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने भारत का दौरा किया, जहां पीएम मोदी ने गुजरात में उनका स्वागत किया था। दिसंबर 2014 में रूस के राष्ट्रपति पुतिन की भारत की महत्वपूर्ण यात्रा की, जहां परमाणु और व्यापक व्यापार संबंधों पर व्यापक चर्चा हुई। फ्रांस ने प्रतिष्ठित एफिल टावर से शुरुआत करते हुए फ्रांस में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई भुगतान तंत्र को स्वीकार करने के लिए घोषणा की है। भारतीय पर्यटक अब यूपीआई का उपयोग करके ऑनलाइन टिकट खरीदकर एफिल टावर की अपनी यात्रा बुक कर सकते हैं, जिससे लेन देन प्रक्रिया त्वरित, आसान और परेशानी मुक्त हो जाएगी।
जबकि एफिल टावर फ्रांस में यूपीआई भुगतान की पेशकश करने वाला पहला व्यापारी है। यह सेवा जल्द ही पर्यटन और खुदरा क्षेत्र के अन्य व्यापारियों के लिए भी विस्तारित की जाएगी। इससे फ्रांस में रहने वाले भारतीयों के लिए दूर से होटल बुक करना, संग्रहालय का दौरा करना आदि जैसी चीजें काफी आसान हो जाएगी। भारत की वैश्विक पहचान ने आईटी और टूरिज्म जैसे कई उद्योगों को बढ़ावा दिया है, क्योंकि विदेश नीति में आसानी और भाजपा सरकार के प्रोत्साहन के कारण इसमें वृद्धि देखी गई है। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 9 सितंबर 2023 के दौरान नई दिल्ली में सफलतापूर्वक आयोजित किया गया था। भारतीय अध्यक्षता के तहत 2023 में जी ट्वेंटी वसुधैव कुटुंबकम विषय पर ध्यान केंद्रित करेगा, जिसका अर्थ है एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य। भारत का राष्ट्रपति बनना एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि वह सभी के लिए लाभ के लिए व्यावहारिक वैश्विक समाधान खोजना चाहता है। नंबर आठ, राम मंदिर की पुनर्स्थापना और हिंदुत्व। 22 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में श्री रामलला की मूर्ति की स्थापना के लिए प्राण प्रतिष्ठा समारोह आयोजित किया। यह भारत के सभी हिंदुओं के लिए संतुष्टि और गर्व का दिन था। हिंदू दृष्टिकोण को परंपरा, पुरातात्विक खोजों और ऐतिहासिक दस्तावेजीकरण द्वारा मजबूत किया गया था। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण उनके धर्म के प्रति उनकी जिम्मेदारी और स्नेह और अपनी मातृभूमि में संस्कृति की बहाली माना जाता है। बीजेपी और उसके सहयोगी दल इस मामले को किसी धार्मिक उत्सव जैसे आयोजन के तौर पर ले रहे थे। इस दौरान इस दिन आधिकारिक तौर पर विपक्ष के नेताओं, मशहूर हस्तियों, खिलाड़ियों और कई अन्य लोगों सहित लगभग 8000 लोगों को आमंत्रित किया गया है। स्क्रीनिंग पूरे देश में, साथ ही दुनिया भर में भारतीय दूतावासों में और यहां तक कि न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर पर एक प्रायोजित स्क्रीन पर की गई थी। बीजेपी और पीएम मोदी का हिंदुत्व के प्रति समर्थन बीजेपी की विचारधाराओं के निर्माण और नींव का समय है और उन पर मुसलमानों और अन्य अल्पसंख्यकों पर हमले में शामिल दूरदराज के हिंदू समूहों को छूट प्रदान करने का आरोप लगाया गया है। पीएम मोदी और बीजेपी ने विपक्ष के आरोपों का खंडन करते हुए कहा है कि वे जाति और आस्था के आधार पर भारतीयों के बीच भेदभाव नहीं करते हैं। नंबर नाइन, भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का सपना। भारत सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण की हिस्सेदारी 17 परसेंट से बढ़ाकर 25 परसेंट करने का इच्छुक है। केंद्रीय मंत्री हरदीप एस पुरी ने यह बयान देकर साबित कर दिया कि भारत एक बहुत बड़ी इकोनॉमी बनने जा रहा है। 2025 तक भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का बीजेपी का 2018 का सपना संभव है, क्योंकि वह इसे पूरा करने के लिए दृढ़ है। वर्तमान में तीन दशमलव सेवन थ्री टू ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था है और प्रति व्यक्ति आय 2612 डॉलर है।
भाजपा के नेतृत्व में हमने वित्त वर्ष 2022-23 में सकल घरेलू उत्पाद में 7.8 परसेंट की वृद्धि देखी है, लेकिन हमने यह भी देखा है कि मुद्रास्फीति पिछली सरकार की तुलना में केवल 5.1 परसेंट पर नियंत्रित हुई और 6.4 परसेंट का राजकोषीय घाटा हुआ, लेकिन सरकार इसे 5.9 परसेंट तक सीमित करने की कोशिश कर रही है। सीएनबीसी टीवी 18 की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 22-23 का एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इंडेक्स 71 मिलियन एक अमेरिकी डॉलर है, जिससे बीजेपी के तहत कुल 500.5 मिलियन डॉलर का एफडीआई हो गया है, जो यूपीए सरकार से 65 परसेंट अधिक है। Number ten, make in India. PM Modi ने मेक इन इंडिया योजना शुरू की, जो भारतीय एमएसएमई को भारत के अंदर विकास और निर्माण करने के लिए प्रोत्साहित करती है, जिससे नए रोजगार पैदा हो सकते हैं और क्षेत्र का विकास हो सकता है। इनका दृष्टिकोण 2025 तक विनिर्माण क्षेत्र के सकल घरेलू उत्पाद योगदान को 17 प्रतिशत से 25 प्रतिशत तक बढ़ाना है। उनकी प्रदर्शन लिंक्ड प्रोत्साहन यानी कि पीएलआई योजना से एफडीआई में 76 परसेंट की वृद्धि हुई और 60 लाख अतिरिक्त नौकरियां पैदा होने की उम्मीद है। इस योजना के तहत हमने स्मार्टफोन निर्यात में 139 परसेंट की वृद्धि और मोबाइल विनिर्माण में 20 परसेंट की मूल्यवर्धन देखा है। भारत स्टील, सीमेंट और कोयले का दूसरे सबसे बड़ा उत्पादक है, दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क और चौथे सबसे बड़े रेलवे नेटवर्क सहित नई बुनियादी ढांचा परियोजनाएं बनाना उनका दृष्टिकोण राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन जैसी पहलों को प्रोत्साहित करना और इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए समर्थन करना है। ईआईयू के अनुसार 2018 से 22 में भारतीय के आर्थिक रैंकिंग एशिया में चौदहवें स्थान पर है। भाजपा का अनुमान है कि 2022-23 से 2027 तक एशिया में दसवें स्थान पर सुधार होगा। अक्टूबर 2023 में भारत का कुल निर्यात 62.26 बिलियन अमेरिकी डॉलर होने का अनुमान लगाया गया था, जो अक्टूबर 2022 में दर्ज 56.90 बिलियन अमेरिकी डॉलर से 9.43 प्रतिशत अधिक है। अप्रैल अक्टूबर 2023 की अवधि के लिए भारत का कुल निर्यात 437.54 बिलियन अमेरिकी डॉलर होने का अनुमान लगाया गया था, जो दर्शाता है अप्रैल अक्टूबर 2022 की तुलना में 1.61 परसेंट की नकारात्मक वृद्धि। 2019 में भारत का निर्यात 529.25 अमेरिकी डॉलर बिलियन का था। हालांकि ये तो बात हुई मोदी सरकार के अब तक के कामकाज के, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या इससे मोदी का 400 पार टारगेट का सपना साकार होगा? आखिर क्या मुद्दे इफेक्ट करेंगे और कौन से मुद्दे प्रभाव डालेंगे 2024 के इलेक्शन में? तो चलिए इस पर बात करते हैं, साथ ये भी जानेंगे कि क्या माहौल है अभी देश की जनता के बीच। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर एक, जनता पर मोदी का प्रभाव।
आज के दिन पीएम मोदी एक्स यानी कि ट्विटर पर 95.2 मिलियन फॉलोअर्स, यूट्यूब पर 22 मिलियन सब्सक्राइबर, इंस्टाग्राम पर 86.7 मिलियन फॉलोअर्स और फेसबुक पर 49 मिलियन फॉलोअर्स के साथ बेहद लोकप्रिय है, जिसका मैनेजमेंट भाजपा द्वारा किया जाता है। इससे पता चलता है कि वह न केवल बुजुर्गों के बीच बल्कि युवा पीढ़ी के बीच भी लोकप्रिय है। सबसे महत्वपूर्ण कारक जिसने पीएम मोदी की वैश्विक मान्यता प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया वह भारतीय प्रवासी है जो सदियों से विदेशी भूमि में रह रहे हैं। पीएम मोदी प्रवासी भारतीयों के बीच हमेशा लोकप्रिय बने रहना, जो उन्हें एक महान नेता के रूप में देखते थे जो भारत को बदल देगा। न्यूयॉर्क शहर के मेडिसन स्क्वायर गार्डन से लेकर शंघाई तक, हिंद महासागर में सेशल्स और मॉरिशस से लेकर सिडनी के अल्फोंस एरेना तक दुनिया भर में हर जगह नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी से स्वागत किया गया है। भारतीय समुदाय ने हवाई अड्डों पर और विभिन्न कार्यक्रमों में पीएम मोदी का स्वागत किया है। यह दीवानगी प्रवासी भारतीयों से लेकर भारत की मलिन बस्तियों तक उनका पीछा करती रही। भाजपा ने लोकप्रियता हासिल करने के लिए जनवरी 2024 में अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन का भी इस्तेमाल किया। मोदी ने देश में हिंदू राष्ट्रवादी भावना को डगमगाते हुए 2022 में इसका निर्माण शुरू किया। इस आयोजन का समर्थन करने वाली बड़ी संख्या में लोगों ने मंदिर को हजारों उपहार भेजे। उत्तर प्रदेश के एक अस्पताल के डॉक्टरों के अनुसार दर्जनों गर्भवती महिलाओं ने 22 जनवरी को सिजेरियन सेक्शन करने का अनुरोध किया है ताकि उनके बच्चे का जन्म उसी दिन हो सके। नंबर दो, नया घोषणा पत्र और नए वादे। भारतीय जनता पार्टी ने आगामी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपना चुनाव अभियान मोदी को चुनते हैं, आओ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुने के नारे के साथ शुरू किया है। उन्हें अभी आधिकारिक घोषणा पत्र जारी करना बाकी है। पीएम मोदी ने यूपी के बुलंदशहर में 19,100 करोड़ से अधिक की कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। एक्स पर एक पोस्ट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मैं भारत के युवाओं को 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए भाजपा घोषणा पत्र में योगदान देने के लिए आमंत्रित करता हूं। उन्होंने युवाओं से नमो ऐप पर भाग लेने और अपने विचार साझा करने को कहा। इस पहल में यह भी वादा किया गया कि प्रधानमंत्री व्यक्तिगत रूप से कुछ योगदानकर्ताओं से मिलेंगे और साझा किए गए इनपुट पर चर्चा करेंगे। नंबर तीन, विपक्ष में एकता का अभाव। पीएम मोदी ने एक्स पर लिखा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान के नतीजे बताते हैं कि भारत के लोग सुशासन और विकास की राजनीति के प्रति दृढ़ है। भाजपा की एनडीए सरकार का मुकाबला करने के लिए Congress Indian National Development Inclusive Alliance के साथ आई, जो आईएनडीआईए का संक्षिप्त है।
और 28 दलों के नेताओं ने 2024 के लोकसभा चुनाव साथ लड़ने की घोषणा की थी। नाम बेंगलुरु में एक बैठक के दौरान प्रस्तावित किया गया था और 28 भाग लेने वाले दलों द्वारा सर्वसम्मति से अपनाया गया था। कांग्रेस पार्टी की हार का कारण भाई भतीजावाद और समान विचारधारा वाले धर्मनिरपेक्ष दलों के साथ गठबंधन बनाने में विफलता को भी माना जा रहा है। पिछले 10 वर्षों में पार्टी को भाजपा ने भारतीय राजनीति के हाशिए पर धकेल दिया है। कांग्रेस नेतृत्व पर अहंकारी होने और जमीनी हकीकत से दूर रहने का भी आरोप लगाया गया है। राहुल गांधी, उनकी बहन प्रियंका गांधी और उनकी मां सोनिया गांधी पार्टी के सबसे फेमस जाने माने चेहरे बने हुए हैं। वर्तमान पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, जो एक दलित समुदाय से आते हैं, जिन्होंने गांधी वंश की छाया में काम किया है। हाल ही में इंडिया गठबंधन छोड़ने वाले नीतीश कुमार ने साथी गठबंधन से सदस्यों को जबरदस्त झटका दिया है। हाल ही में ममता और अरविंद केजरीवाल ने कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रस्तावित किया है, जिन्होंने विनम्रता से इनकार कर दिया है। हालाँकि इस प्रस्ताव से कांग्रेस को शर्मिंदा किया होगा, जो राहुल गांधी को अपने शीर्ष नेता के रूप में देखती है। कई लोगों का मानना है कि इस प्रस्ताव ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को परेशान कर दिया है, जिससे गठबंधन में दरार आ गई है। नेतृत्व की कमी, भ्रम और आपस में संघर्ष के कारण कई और लोगों के गठबंधन छोड़ने की संभावना है। इससे भाजपा को तीसरी बार लोकसभा सीटें जीतने की उम्मीद है। नंबर चार, भारतीय मीडिया की भूमिका और उसका प्रभाव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बात के सर्वोत्तम उदाहरणों में से एक है कि कैसे एक उच्च राजनीतिक पद पर आसीन व्यक्ति को व्यापक मीडिया का ध्यान प्राप्त होता है। उनकी उच्च स्तरीय राजनीतिक भूमिकाओं के कारण उनके निर्णय, कार्य और यहाँ तक कि निष्क्रियता भी मीडिया की नजर में रहती है। मीडिया घरानों में बीजेपी का प्रभाव देखें तो जी नेटवर्क, जो कि भाजपा सांसद सुभाष चंद्रा के स्वामित्व में है, रिपब्लिक टीवी राजीव चंद्रशेखर और अर्नब गोस्वामी द्वारा स्थापित, राजीव चंद्रशेखर फिर से भाजपा सांसद और मोदी सरकार में मंत्री है। आज तक 15% हिस्सेदारी मुकेश अंबानी के पास है। न्यूज 18 मुकेश अंबानी के स्वामित्व में है। अडानी के पास अब एनडीटीवी में 64.71% की हिस्सेदारी है। इस तरह का बढ़ा हुआ मीडिया प्रदर्शन जनता को सूचित कर सकता है और यह सुनिश्चित कर सकता है कि नेता जवाबदेह बने रहे। हालाँकि इसका संभावित नकारात्मक पक्ष यह है कि यह सार्वजनिक धारणा में हेरफेर कर सकता है और यहाँ तक कि व्यक्तियों को नकारात्मक प्रतिक्रिया देने से भी रोक सकता है। जैसे ही वह 2014 में प्रधानमंत्री बने, उन पर मास मीडिया की स्पॉटलाइट काफी हद तक सुनहरी थी। एक ऐसे नेता पर कब्जा कर लिया जिसकी भारत और विदेशों में कई लोग प्रशंसा करते थे। हालाँकि समय के साथ जैसे जैसे सत्ता और राजनीति विकसित हुई, मीडिया लेंस ने व्यापक स्पेक्ट्रम पर कब्जा कर दिया।
मीडिया एक्सपोजर ने मोदी की यात्रा के हर कदम को प्रभावित किया। गुजरात में उनके दिनों से लेकर केंद्र में उनके शासनकाल तक अपनी उपलब्धियों का जश्न मनाने के बावजूद यह 2002 दंगों जैसे विवादों से दूर नहीं रहा। उनकी सार्वजनिक धारणा मीडिया की इस दोहरी शक्ति के आकार लेती है, जो एक प्रकाश स्तंभ और आलोचक दोनों के रूप में कार्य करती थी। नरेंद्र मोदी की कहानी को आकार देने में मीडिया की भूमिका इस बात का उदाहरण है कि राजनीतिक कहानियों को आकार देने में मास मीडिया का कितना जबरदस्त प्रभाव है। मीडिया की शक्ति निर्विवाद है, चाहे वह किसी नेता को ऊपर उठाना हो या चुनौतीपूर्ण प्रश्न पूछना हो। भारतीय राजनेताओं का करियर व्यापक प्रभाव के साथ मीडिया माध्यमों द्वारा निर्धारित होता है। हालांकि यह विश्वास पैदा करने और राजनेताओं को सत्ता के शिखर तक पहुंचाने के अवसर प्रदान करता है। यह एक दो धारी तलवार भी हो सकती है जो धारणाओं और करियर की दिशा बदलने में सक्षम है, जैसा कि नरेंद्र मोदी के मामले से पता चलता है। मीडिया एक्सपोजर में किसी भी समय उतार चढ़ाव हो सकता है और किसी राजनेता के करियर पर मीडिया एक्सपोजर का प्रभाव अप्रत्याशित हो सकता है। जनसंचार के छात्रों के रूप में हमें यह समझना चाहिए कि मीडिया हमारे देश की राजनीति को कैसे प्रभावित करता है। तो जैसा कि आपने देखा कि अगर अभी के माहौल और मोदी सरकार के पहले दो कार्यकाल को देखें तो भाजपा का जीतना लगभग तय माना जा रहा है, लेकिन वो 400 के पार जाएंगे या नहीं वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और अपने कमेंट हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए और bell icon भी दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए आपका अपना YouTube channel knowwithnishith, empowering minds unveiling truths. नमस्कार, जय हिंद, जय मां भारती।